Hello traders, and Dixon को हमने सेलेक्ट कर रखा है आज के ट्रेड के लिए। डिक्सॉन को हम आज के दिन शॉर्ट साइड की तरफ ट्रेड करना चाहते हैं। इसके अंदर अभी हमने एंट्री ली नहीं है, जस्ट हम इसके अंदर कोशिश कर रहे हैं कि कुछ 180 या 185 या 186 क्वांटिटीज हमें इसके अंदर अपनी एग्जीक्यूट करनी है। सो वेट करें कंफर्मेशंस का, लाइक के प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ हमें एक छोटा सा कंफर्मेशन they, because है तो ये बिल्कुल अपने क्रूशियल लेवल पर। इसके अंदर चलिए एक ट्रेड एग्जीक्यूट ही कर देते हैं। 4128 एंड 4128 सही रहेगा, because price भी इस वक्त का जो चल रहा है हमारा 4125.45 का चल रहा है। सो 41, ओके 4128, 4126 26, चलिए यहाँ पर अपनी एंट्री करते हैं। सो ओके, होता क्या है डेक्सॉन के अंदर सेम लेवल, यहाँ पर देखिए एक ही क्वांटिटी एग्जीक्यूट हुई है। अब इसके अंदर फिर से हमें ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करना होगा। फिर से जितनी क्वांटिटीज़ हैं सारी क्वांटिटी हम इसके अंदर फिर से अपनी एग्जीक्यूट करेंगे। 185 क्वांटिटीज़ लगभग हमें और लगानी पड़ेंगे। फिर से सर्च करते हैं। सो एंड क्वांटिटीज़ हमारी लगभग एक क्वांटिटी हुई है, 185 क्वांटिटीज़ रखते हैं। सो वन लेवल्स पर प्रॉब्लम्स हैं, 1825, 18 4127 पर रखेंगे, 412755 कर देते हैं, 55 पैसे पर रखते हैं। प्राइस जो इस वक्त का चल रहा है वो भी एग्जैक्ट 4127.55 का ही है। एंट्री तो हमें मिल जानी चाहिए। 128 क्वांटिटीज़ हैं, volume भी ठीक ठाक ही आ रही है। लीजिए सारा ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं, सिर्फ 43 क्वांटिटीज़ ही मिली हैं, बाकी सारी क्वांटिटीज़ अभी पेंडिंग ही पड़ी होंगी हमारी। तो ओके, प्राइस जो इस वक्त का चल रहा है हमारा 4124 चल रहा है, 4127.55, ठीक है, उसी लेवल पर आ गए। 74 क्वांटिटीज़ और मिल गई, 88 क्वांटिटीज़ हो गई, 94 क्वांटिटीज़, अभी भी कुछ क्वांटिटीज़ है 186, परफेक्ट, सारी क्वांटिटीज़ हमको यहाँ पर मिल चुकी हैं। सो डिक्सॉन में जितनी भी क्वांटिटीज़ हैं सारी की सारी क्वांटिटीज़ हमारी एक्टिवेट हो चुकी हैं, सभी का ऑर्डर हमको मिल चुका है। एंड अब एक काम करते हैं ना, जल्दी से इसके अंदर अपने एक स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाते हैं। स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमको जो सबसे अच्छा प्राइस समझ में आ रहा है वो 4150.45 का है, और बहुत ज़्यादा चांस है कि आज हमारा प्राइस 4150 को क्रॉस नहीं करना चाहिए अगर इसको नीचे की तरफ गिरना है तो। और डिक्सॉन के अंदर के जो कंफर्मेशंस हैं, डे टाइम फ्रेम के जो लेवल्स हैं, इसके आधार पर हम ये बोल सकते हैं कि प्राइस आज हमारा 4150 को क्रॉस नहीं करेगा। स्टॉप लॉस हमारा लास्ट तक सेफ रहना चाहिए, भले ही हम थोड़ा सा प्रॉफिट लेकर के निकलें। सो I hope कि आज का दिन हमारा बृहस्पतिवार का दिन है और एक अच्छा सेलिंग मोमेंट हमें देखने को मिलेगा निफ्टी में भी, बैंक निफ्टी में भी और अपने इस डिक्सॉन के अंदर भी। अभी डेक्सॉन के अंदर हम देखिए एक मार्किंग करेंगे, लाइक आज की 9:15 की कैंडल का हाई मार्क करें तो उसको थोड़ा सा डार्क कर देते हैं ब्लैक कलर से, ओके। अब देखिएगा कि प्राइस हमारा पिछले 3 दिन से किस लेवल से गिर रहा है। यहाँ पर कुछ हम एरोज मार्क करेंगे एंड ये ऑलरेडी मार्क्ड है, इसको हटाते हैं एंड वापस से मार्क करेंगे एक ये वाला एरिया, एक ये वाला एरिया, और आज ही प्राइस हमारा हमको उसी लेवल पर मिला है। अब क्योंकि सेंटिमेंट्स हमको कुछ सेलिंग साइड के लग रहे हैं, इस वजह से हमने अपने इसी ब्लैक वाली लाइन को एक रेजिस्टेंस लेवल से कंसीडर किया, एक रेजिस्टेंस लेवल है ये। अब प्राइस अगर मे भी इस लेवल से डाउन साइड की तरफ गिरता है, because convictions बहुत हैं और कंफर्मेशंस भी स्ट्रांग है कि प्राइस में आज डाउन साइड के मोमेंटम्स होनी चाहिए, that's why हमने सेलिंग साइड की पोजीशंस, इतनी बड़ी पोजीशंस लाइक 186 क्वांटिटीज के आसपास की पोजीशंस हमने इसके अंदर क्रिएट की हैं अपनी। सेम चीज़ को जब आप डे टाइम फ्रेम पर देखोगे तो डे टाइम फ्रेम पर भी वही आपको कंफर्मेशंस मिलेंगे कि लाइक एक रेजिस्टेंस लेवल पर हमारा डिक्सॉन सस्टेन कर रहा है और उस रेजिस्टेंस लेवल से डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। इस रेड वाली लाइन को डिलीट करते हैं एंड डे टाइम फ्रेम पर चलते हैं वापस से। अब आप डे टाइम फ्रेम पर जब इसको देखोगे तो देखिए आज से एक दिन पहले की कैंडल को देखो आप, कल की कैंडल ने एक मदर कैंडल फॉर्म की और उसके पहले की भी कैंडल, एक इसने हायर हाई बनाया, अगेन हायर लो और फिर से एक हायर हाई। प्राइस अप में जा रहा है, मे भी हो सकता है कि इसके मोमेंटम्स कल बड़े मोमेंटम्स हुए थे, आज एक रिट्रेसमेंट हो। लास्ट वीडियो जो हमने अपना अपलोड किया था इसमें लगभग 17,000 to 18,000 का प्रॉफिट हमने बुक किया था, उसमें भी सेम मेथड से हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था कि एक स्टॉक आपका अप ट्रेंड में है, किस तरह से रिट्रेसमेंट को या कहें कि प्राइस हमारा अप साइड में जा रहा है, अपर लेवल्स को ब्रेक कर रहा है और वो एक रिट्रेसमेंट करने के लिए डाउन साइड की तरफ जब आता है तो उस मोमेंटम को हम लोग किस तरह से कैच कर सकते हैं, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, बहुत हेल्प करेगा आपकी। इसके बाद में आज का ये हमने स्टॉक सिलेक्ट कैसे किया था, क्यों किया था, डिक्सॉन न्यूज़ में था। हमने पहले भी आपसे कहा हमें कोई इससे मतलब नहीं है कि उसके अंदर न्यूज़ अच्छी है या बुरी है। हाँ, डिक्सॉन न्यूज़ के अंदर है, अगर आप टीवी चैनल्स देखते होगे तो मॉर्निंग में इस स्टॉक की बहुत चर्चा हो रही थी। अब हमें क्या चाहिए था कि डिक्सॉन है किस लेवल पर, अभी हमने आपको बताया ना कि ये रेजिस्टेंस लेवल पर है। रेजिस्टेंस लेवल पर होने के बावजूद अब हम इसके अंदर देख रहे हैं कि हमें शॉर्ट कवरिंग मार्केट के अंदर ज़रा देखने को मिल रही है, because हो सकता है कि आज मार्केट अप साइड जाए और वहाँ से डाउन साइड की तरफ गिर जाए। एक मोमेंटम आपको बैंक निफ्टी, निफ्टी के स्टॉक और जितने भी ज़्यादातर स्टॉक्स उसके अंदर थोड़ा बहुत आपको डाउन साइड के मोमेंटम्स देखने को मिल सकते हैं, मे बी अगर हम सही होते हैं तो, क्योंकि सेंटिमेंट्स अच्छे नहीं और प्राइस एक्शंस भी जिस तरह के बन रहे हैं अप साइड में जाने के चांसेस कम हो सकते हैं, मार्केट थोड़ी देर साइडवे रहे या फिर उसके बाद में गिर जाए, एक शार्प सेलिंग है, तो मे बी अगर डिक्सॉन <laughs> हमारी साइड में गिरता है तो एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर हमें देखने को मिलेगा। ओके, सो डिक्सॉन के अंदर कोई बड़ा सा मोमेंटम होता है या हम कोई एक्टिविटी करते हैं तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे।
Traders, अब यहाँ से बाहर निकलने का समय है because time काफ़ी हो चुका है और ये अपनी जो कैंडल बन रही है 2:50 की कैंडल है एंड 2:55 पर ये कैंडल अपनी कंप्लीट हो जाएगी, जिसके कंप्लीट होने में भी 2 मिनट्स एंड 48 सेकंड्स बचे हुए हैं। मोमेंटम्स कुछ डाउन साइड की तरफ दिख रहे हैं, बट ओवरऑल आज पूरी मार्केट हमारी साइड भी रही है। हमारे जो अपने टारगेट्स थे 4062.40 अभी तक एक पेंडिंग पड़े हुए हैं और कोई बड़ा मोमेंटम नहीं है। मार्केट क्लोजिंग का समय अब पास ही आ रहा है, सो अब यहाँ से हमें एग्जिट होना पड़ेगा, अपने ट्रेड्स को स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा। और इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है 4700 के अराउंड हम लोग प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं। अपने प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर रहा है, वॉल्यूम्स भी आ रहे हैं एंड प्रॉफिट्स भी इंक्रीज हो रहे हैं। 5400 के अराउंड, 5800 के अराउंड हम बने हुए हैं। एंड ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं। ऑर्डर बुक में देखिए 186 क्वांटिटीज़ का जो हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर है 4150.45 पर लगा हुआ है एंड वन क्वांटिटी एक मॉर्निंग में हमसे एग्जीक्यूट हो गई थी। यहाँ पर जो 185 क्वांटिटीज़ हमें लगानी थी वो हमने नहीं लगाया और डिफ़ॉल्ट क्वांटिटी जो एक क्वांटिटी होती उसी पर हमारा सारा का सारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया था। ये अपनी ऑर्डर बुक है एंड पोजिशन बुक में 5700 हमारा चल रहा है। हमने वेट किया एंड प्राइस हमारा फाइनली डे लो को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। अगर डे लो ब्रेक हो जाता है तो बहुत ज़्यादा चांस है कि 5 मिनट या फिर 10 मिनट्स के अंदर ही अंदर हमको 4062.40 हमारा जो एक्चुअल टारगेट है वो कंप्लीट होता हुआ दिख सकता है। प्रॉफिट्स जो इंक्रीज हो रहे हैं हमारे 7700 अभी 8000 रुपीज़ के अराउंड चल रहे हैं एंड अगर ये सपोर्ट भी ब्रेक हो जाता है तो एक अच्छा मोमेंटम मिलेगा। मॉर्निंग में जो अपनी एनालिसिस थी एंड एक हायर टाइम फ्रेम पर एक रेजिस्टेंस हमने मार्क किया, इस वजह से यहाँ पर अपने एंट्रीज के कंफर्मेशन लिए और प्राइस को शॉर्ट साइड की तरफ ट्रेड किया। तो कहीं ना कहीं अपना जो मॉर्निंग का डिसीजन था वो सही ही साबित किया मार्केट ने। एंड अभी अगर प्राइस हमारा इस लेवल के नीचे आकर के ट्रेड करने लगता है तो एक अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल जाएगा। मॉर्निंग से ही मार्केट के अंदर एक साइड में मोमेंटम बना हुआ है, बट अभी जस्ट आप जब निफ्टी को देखोगे तो इसने एग्जैक्ट हमारे रेजिस्टेंस लेवल से प्राइस के अंदर एक डाउन साइड के मोमेंटम्स शो किए हैं। और जब से इसके अंदर ये वॉल्यूम्स जनरेट होनी शुरू हुई हैं, जब से volume शो हो रहे हैं निफ्टी के चार्ट्स के अंदर, तब से और भी ज़्यादा हमें कंफर्मेशन मिल जाते हैं निफ्टी के थ्रू स्टॉक्स को ट्रेड करने में। सो जैसे ही प्राइस हमारा रेजिस्टेंस लेवल पर गया, यहाँ से प्राइस के अंदर एक बड़े मोमेंटम देखने को हमको मिले जैसे ही प्राइस ने लोस ब्रेक किया। सो काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमें निफ्टी के अंदर बिल्कुल लास्ट में मार्केट ने दिखाया। बट मॉर्निंग से जब आप देखोगे तो 67 या 70 पॉइंट के अंदर ही अंदर प्राइस मॉर्निंग तक ये मूव की है 2 बजे तक, लेकिन 2 बजे के बाद प्राइस ने अपने लोस को ब्रेक किया और अभी मोमेंटम आपके सामने है। सो लगभग 1% के अराउंड निफ्टी हमारी गिर चुकी है और कहीं ना कहीं इसी का रिफ्लेक्शन हमें हमारे डिक्सॉन के अंदर भी दिख रहा है। हालांकि निफ्टी 50 का स्टॉक नहीं है, फिर भी थोड़ा बहुत इफेक्ट हम कह सकते हैं कि मार्केट का कहीं ना कहीं ज़्यादातर स्टॉक्स पर देखने को मिल जाता है।
सो इस वजह से हमको यहाँ पर जो हमारा प्रॉफिट है वो इंक्रीज होता हुआ दिखा और प्रॉफिट्स बुक नहीं किए, इस वजह से हमको थोड़े से प्रॉफिट्स देखने को मिल रहे हैं। 8000 के अराउंड हम बने हुए हैं, अभी 9000 के अराउंड हम चले गए थे। वेट करते हैं, डे लो ब्रेक हुआ है, हो सकता है कि प्राइस यहाँ से हमारा और नीचे की तरफ मोमेंटम दिखा दे। एक राउंड फिगर 10,000 का प्रॉफिट हमें शो हो तो हम यहाँ से ओके हो चुका है, हो चुका है। 10,000 के अराउंड हम पहुँच चुके हैं एंड यहाँ पर हमें 10,000 का प्रॉफिट शो कर रही है मार्केट 10,107 रुपीज़ का। एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमें देखने को मिल गया है लास्ट के मोमेंटम्स में। डे लो प्राइस ने ब्रेक किया और एक अच्छा मूवमेंट हमें स्टॉक दिखा रहा है। चुपचाप यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। 4069 यहाँ पर आते हैं, स्टॉप लॉस ऑर्डर को कैंसिल करेंगे सबसे पहले। ऑर्डर एंड पेंडिंग ऑर्डर पड़ा हुआ है, इसको कैंसिल करते हैं। Position book 11,000, okay 11,000 11,000 perfect. 40 70 4070, square of NSC 406940 सही है। 10,700 and order book 4069.40। Order हमारा एग्जीक्यूट नहीं हुआ, एकदम से रिजेक्शन आ गया, प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया है। एक साथ रिजेक्शन आया, प्राइस ऊपर की तरफ भाग गया। ये वाली कैंडल हमारा 4069 पर लगा हुआ था ऑर्डर, ये वाला एरिया 4069.70, प्रॉफिट्स 8,800, 8,200, 406970 ऑर्डर लगा हुआ है हमारा। एक बार जस्ट प्राइस यहाँ पर आ जाए तो हम यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। बहुत अच्छा रेट हमको मिल जाएगा, बहुत अच्छा प्राइस मिल जाएगा एग्जिट करने का। जस्ट प्राइस एक बार ये वाली 4075 के नीचे आ जाए बस, एक अच्छा प्राइस मिल जाएगा हमें। 9,000 के अराउंड हम चल रहे हैं, बने हुए हैं। 9,000 9,000 9,000 9,000 9,600 9,600 406970 9,600 9,600 4075, okay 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 9। Last time पर ये जो <laughs> मोमेंटम्स होते हैं ना, थोड़ा सा जस्ट थोड़ी सी स्पाइक है और हम यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। 4069.70। Volumes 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 की डिमांड हो रही है यहाँ पर, वॉल्यूम्स की डिमांड हो रही है। जस्ट एक छोटी सी स्पाइक और हम बाहर होंगे, जस्ट एक छोटी सी spike. 4075 perfect, very good very good. Support area है 4075, सपोर्ट एरिया है, सपोर्ट एरिया है ये 4075। जस्ट 2 रुपये और नीचे जस्ट 2 रुपये और नीचे 9600। वॉल्यूम्स की डिमांड बढ़ रही है यहाँ पर, वॉल्यूम्स आनी चाहिए, वॉल्यूम्स आनी चाहिए। थोड़ा सा जस्ट मोमेंट हमें एग्जिट करने के लिए वॉल्यूम्स चाहिए यहाँ पर, और भी वॉल्यूम्स आनी चाहिए। 1.828282 एंड और भी ज़्यादा वॉल्यूम्स आनी चाहिए। प्राइस एक्चुअली भी इस वक्त पूरी तरह से हमारा सेलिंग प्रेशर के अंदर है, पूरी तरह से सेलिंग प्रेशर में। एक मोमेंटम बस यहाँ पर आना चाहिए। Very good, okay okay okay, बने हुए हैं हम लोग। 8600, 10,000, सॉरी 10,600, 10,000, फिर से चुक गए, प्राइस ऊपर जा रहा है। 4069, 4069, 4069, बहुत वोलेटाइल, वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा, वेरी गुड। <laughs> अब हम लोग बाहर निकल चुके हैं यहाँ से, अब हम लोग बाहर निकल चुके हैं यहाँ से पूरी तरह से। हमारा जो एक्चुअल टारगेट है देखिए वहाँ तक तो हमने वेट नहीं किया, अपने टारगेट्स को अप साइड की तरफ हमने रिवाइज कर लिया एंड रिवाइज टारगेट हमें आज के दिन अचीव हुआ। एक्चुअल जो हमको प्राइस मिला है 4069.70, यहाँ तक का प्राइस मिला। I hope कि लास्ट टाइम का जो मोमेंटम है कहीं ना कहीं एक्साइटेड करता है हम लोगों को। 10,814 रुपीज़ का प्रॉफिट है। ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं। ऑर्डर बुक में आप देख सकते हो 186 क्वांटिटीज सारी निकल चुकी है हमारी। ऑर्डर एग्जीक्यूटेड 4069.40, सारा प्राइस हमें जितने भी क्वांटिटीज हैं सारी की सारी एक ही प्राइस पर निकली हैं। एंड 4150.45 ये हमारा स्टॉप लॉस का एरिया था। एंट्रीज जो हमने ली थी 4127.55 पर हमारी एंट्रीज थी। एक सेटिस्फाइंग, एक अच्छा और एक प्रॉफिटेबल ट्रेड हमारा ये आज का रहा। थर्सडे का दिन है, कल लास्ट सेशन रहेगा पूरे वीक का, फ्राइडे का। I hope कि कल का जो सेशन रहेगा वो और भी ज़्यादा एक्साइटेड और भी ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगा। लास्ट टाइम में यहाँ पर लोगों ने काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स बुक किए हैं। लास्ट टाइम में जब हमारी निफ्टी ने डाउन साइड के मोमेंटम्स दिखाए, बहुत अच्छे बहुत बड़े प्रॉफिट्स यहाँ पर देखने को मिले होंगे। हालांकि जो ऑप्शन ट्रेडर हैं अब वो तो वही जाने, अगर आप स्टॉक्स को ट्रेड कर रहे हो या फिर स्टॉक्स के अंदर आप प्रैक्टिस करो तो बहुत अच्छे आपको प्रॉफिट्स देखने को मिले होंगे। ऑप्शंस में हमारा कोई बिलीव नहीं है, जितना ज़्यादा यहाँ पर लोग प्रॉफिट करते हैं ना उससे कहीं ज़्यादा लोग लॉस करते हैं, बहुत लोग लॉस करते हैं। कोई यहाँ पर प्रोफेशनल नहीं मिलेगा आपको ऑप्शंस के अंदर, बहुत कम ऐसे होते हैं कि जो प्रोफेशनल होते हैं। 95 या 90% के जो एक रेशियो बैठाया जाता है ना कि इतने लोग प्रॉफिटेबल है, इतने ही लोग अच्छा सा काम कर रहे हैं, तो वो जितने भी 90% है सारे के सारे अनप्रोफेशनल हैं। कोई रिस्क मैनेजमेंट नहीं, कोई मनी मैनेजमेंट नहीं, किसी तरह का कोई एक्सपीरियंस नहीं, बस मार्केट गिर रही शॉर्ट मार दो, मार्केट ऊपर जा रही बाई कर लो, ये सारी चीज़ होती है। रिलैक्स बैठिए, जो भी आपकी एनालिसिस है एनालिसिस कीजिए, एनालिसिस के करने के बाद में कम से कम बिलीव कीजिए उसके ऊपर जब तक आपका स्टॉप लॉस नहीं जाता है। ये नहीं है कि 2000 रुपये का चलो ठीक है हमने मन में मान लिया, मन में स्टॉप लॉस है हमारा, एक वीडियो भी हमने अपलोड किया था इसके ऊपर, मन में है स्टॉप लॉस, तो उनका स्टॉप लॉस मन में है, वो 17,600 के ऊपर जैसे प्राइस निकलेगा वो निकल जाएंगे, लेकिन प्राइस उसके ऊपर गया नहीं अभी नीचे आ जाएगा, वो और ऊपर चला गया नहीं भी और नीचे आएगा, नहीं वो और ऊपर चला गया, अरे और नीचे आ जाएगा, वो आएगा मेरी ही साइड में क्योंकि हमने सेल किया ना। आखिरी में पता चलता है कि हमारा 200 रुपये का जो रिस्क था बढ़ करके उसने हमको जो लॉस किया है वो 1000 और 1500 रुपये का लॉस है। अब आप इसकी कैलकुलेशन कर लो, जिनका 1000 रुपये का रिस्क डिफाइंड होता है ना वो 5000 6000 का लॉस करते हैं।
जिनका 5,000 का रिस्क होता है वो 10,000 15,000 का लॉस करते हैं। अगर आप ऑप्शन ट्रेड करते हो तो जितनी भी उसकी खूबसूरती और जो सच्चाई ना वो सारी की सारी आपको मालूम होगी, कितना प्रॉफिटेबल और कितना अच्छा पैसा बना रहे हो उसके अंदर। समय दो मार्केट में, स्टॉक्स के ऊपर खूब सारी प्रैक्टिस करो, उसके बाद में ऑप्शन के ऊपर जाओ, काम करो, प्रॉफिटेबल हो जाओगे। लेकिन एक अच्छा सिस्टम आपके पास होना चाहिए जिसके थ्रू आप काम करोगे, अदरवाइज ऐसे ही लॉस करते रहोगे। और ये बात हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि कुछ लोग हैं हमारे भी ग्रुप में हैं, मना करने के बावजूद वही काम होता है कि जो हम मना करते हैं। इस बात का ध्यान रखिए, सभी लोग ध्यान रखिए जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हो। Thanks, and video अगर अच्छा लगा तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने कल के trading सेशन में, तब तक के लिए शुक्रिया and we will meet again.